आगे लोगपुरिया मुख्यमंत्री, हमारे मित्र, स्री बीए सेड्यूर अप्पाजी, अखेल भारतिये वीर्शायुष महासभा अध्यक्ष, डक्टर शमानूर शिवशिंकर अप्पा, मन्च पर विराजमा, सभी पुझ्य संतगाण, गुरुकुल के सभी वा साथी, शिक्षणगाण, और देश और दुनिया भर से पधारे, वीर्शैव सम्मुदाय से जुड़े बंदु भगिने, सर्वेशाम स्वागतम, काशी पिठात, भारताच्या, सर्व प्रांतात्वन आलेल्या, वीर्शै बांदवाना पाहूं, मला अत्यम्दा अनन जाए, काशी पिठान तलो, जरुगुतुन्ने, वीर्शै महा गुम्बाम, ओका अध्भूत कारकम, कथवस्ति भावान, मैं काशी का जन प्रतिनी दिव हूँ, और काशी की धर्ती पर, इतनी बड़ी तादाद मैं पुझ्य संतों के आशिरवात पाने का उसर मिला, है, और काशी के प्रतिनी दिव के नाते, मैं आप सबका और देश से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ, संस्क्रेइट और संस्क्रेटी की संगम स्थली में, आप सभी के बीच आना, मेरे लिए अपने आप में एक बहुत-बड़ा सभाग्या है, बाबा विश्वनात के सानीत्य में, मा गंगा के आँचल में, संतवानी का साक्षी बनने का आउसर बार बार नहीं आता है, इस कारक्यम में आने के लिए, मुझे पुझ्जे जगदगुरु जी ने आमंत्र पत्र लिखा था, लेकिन इस पत्र में अपेक्षा और आग्र से भी अधिक, मेरे और राष्ट के समय की चिंता अधिक थी, लेकिन संतों का आदेश हो, रुशियों का संदेश का महत्त हो, युवा भारत के लिए पुरातन, भारत के गवरवगान का अउसर हो, तो समय और दुरी कभी बाधा नहीं बनती है। करनाटका से हैं, महराष्ट से हैं, और बाबा भोले की नगरी का प्रतिरीद्व तो यहां है ही है। मैं आप सभी का स्वागत भी करता हूं, और आप सब का अभिनन्दन भी करता हूं। सात्यों तुलसी दाची कहा करते थे, संत समागम हरी कथा, तुलसी दुरलब दू। इस भूमी की यही विशेस्ता है, ऐसे में भीर शैव जैसी संत परंपरा को युवा पीडी तक पहुचा रहे, जगत गुरु विश्वा राध्य गुरुकूल के शतार दिवर्ष का समापन, एक गवरव शालिक्षण है। इक्षण के साथी वीर शैव परंपरा से जूडए आप सभी सात्यों के साथ जुड़ना, मेरे लिए बहुत सुखद है। वैसो तो वीर श्ब्द को अधिकतर लोग वीरता से जोडते हैं। लेकिन वीरशव परंपरा वो परंपरा है जिसमें वीरशब्द को अध्यात्मिक अर्थ से परिभाशित किया गया है विरोग रहितां विरोग रहितां शैवं विर्शैवं विदवुर्गा यानि जो विरोग की वैर की भावना से उपर उट गया है वही विर्शैव है मानवता का इतना महान संदेश इसके नाम से जुड़ा पुआ है यही कारण है कि समाज को वैर विरोग और विकारों से बहार निकालने के लिए वीर्शैव परंपरा का हमेशा से आगर रहा है और प्रखर्म नेतृत्व भी रहा है साथियों भारत में राष्ट का ये मतलब कभी नहीं रहा कि किसने कहां जीत हासिल की किसकी कहां पराजय हुई हमारे यहां राष्ट सब्ता से नहीं संस्कृती और संस्कारों से स्रजित हुआ है यहां रहने वाले लोगों के सामर्थ से बना है ऐसे में भारत की सही पहचान को भावी पीडी तक पहुचाने का दाईत्व हम सभी पर हैं गुरुओं, संतों और विद्वानों पर पी है हमारी ये मंदीर हो बाबा विश्वनात सही देश के बारा जोते लिंग हो चार धाम हो या वीर शयव संप्रदाय के पाँच महा पीठ हो शक्ति फीड हो ये दिद्व्य विवस्ताएं हैं ये सारे धाम आस्ता और आध्धात्म के ही केंद्र नहीं है बलकि एक भारत स्रेष्ट भारत के भी मार्ग दर्शक है ये हम सभी को देश के जन जन को देश की विवितता को आपस में जोडते हैं साथियों ये संयोग ही हैं गुरुकुल का ये सताब्दी समारो नए दसक की शरुवात में होगा है ये दसक 21 सदी के ज्ञान विज्ञान में भारत की भुमिका को विश्व पतल पर फिर से प्रतिष्ठापित करने वाला है ऐसे में भारत के पुरातन ज्ञान और दर्शन के सागर स्री सिद्धांत शिखामनी को 21 सदी का रूप देने के लिए मैं विशेश रूप से आपका अभिनंदन करता भक्ती से मुक्ती भक्ती से मुक्ती का मार्द दिखाने वाले इस दर्शन को भावी पीडी तर पहुचाना चाहिए एक एप के माध्यम से इस पवित्र ज्ञान ग्रंत को उसका डिजिली करन युवा पीडी के जुडाव को और बल देगा उनके जीवन की प्रेना बढ़ेगा और तो मैं चाहूँगा आगे चल करके इस एप के द्वारा इसी ग्रंत के सबन में हर वर्ष क्वीच कॉंपुटिशन करना चाहिए और हर लाज़े से पहले तीन जुआएं उनको इनाम देना चाहिए और सब कुछ ओनलाइन हो सकता है देश और दुनिया के कौने कौने तक स्री जगदगुरु रेणुका चाहरी जी के पवित्र उपुदेश को पहुंचाने के लिए स्री सिद्धान सिखावनी ग्रंत का 19 भाषाओं में अनुवाद किया गया है आज इसका भी विमोचन यहां किया गया है संतों के इस ज्ञान को जन जन तक पहुंचाना मानवता की बहुत बड़ी सेबा है इसके लिए हम सभी से जो कुछ भी बन पड़े हमें इसी तरह करते रहना चाहिए निरंतर जादा करते रहना चाहिए साथियों वीर, शैवी से जुड़े लिंगायत, समुदाय से जुड़े संतों ने या फिर दूसरे साथियों ने सिक्षाव और संस्कृति को जन जन तक पहुँचाने में बहुत बड़ी भूमी का निबाई है करनाटा का सहीद देश के अनेख हिस्सों में मठों के माध्यम से अज्ञान के अंधकार को दूर किया जा रहा है मानव गरिमा को नए आयाम दिये जा रहे है ये बहुती प्रसुशनी है जंगंबाडी मर्तो भावात्मक और मनोवज्ञाने ग्रुप से वंचित साथियों के लिए प्रेना का आजिविका का माध्यम भी है आपके ये प्रयास बहुती सरहानी है इतना ही नहीं संस्कृत भाषा और दूसरी भारतिय भाषाओं को ग्यान का माध्यम बनाते हुए टेक्नोलोजी का समावेश आपकर रहे हैं यह भी अद्भूत है सरकार का भी यही प्रयास है कि संस्कृत सहीत सभी भारतिय भाषाओं का विस्तार हो युवाप पीडी को उसका लाब हो यहां मैं स्रीकाशी जगदगुरू स्री चंद्रशेकर सिवाचारिय महास्वामी जी की भी विशेश प्रसंसा करूंगा जिनोंने भारतिय दर्शन कोष की रचना में बहुत बड़ी भूमी का निभाई श्री सिद्धान शिखामनी पर तो उन्होंने पिएचरी की हुई है उनके द्वारा लिखी गई सेंकड़ो पुस्तके युवाप पीडी का मारदर्शन कर रही है उन्हें राष्ट निर्मार के संस्कार दे रही है साथियों देश सिर्फ सरकार से नहीं बनता बड़कि एक-एक नागरिक के संस्कार से बनता है नागरिक के संस्कार को उसकी कर्तव्य भावना सरेष्ट बनाती है एक नागरिक के रूप में हमारा आचरन ही भारत के भविश्य को तै करेगा नए भारत की दिशा तै करेगा हमारी सनातन परंपरा में तो धर्म शब्द ही करतव्य का परियाय रहा है अब वीर शयव संतों ने तो सद्यों से धर्म की शिख्षा करतव्यों के साथ ही दी है सिद्दांत सिखामणी में भी तो पांच प्रकार के आचरनों का वर्णन है इनमें से तीन आचरन हमारे करतव्यों के पानन से ही जुड़े हुए है सदाचार मतलब अच्छा आचरन ब्रस्टाचार मतलब समाज के प्रती करतव्य और सेवा गनाचार मतलब बुराईयों से लड़ना जंगम बाड़ी मठ हमेशा से इनी मुल्यों के स्रिजन में लगा हुआ है कितने ही सिक्षन संस्तानों के लिए मठ ने जमीन दान की है संसाधन उपलब्द कराए है मठों द्वारा दिखाए रास्ते पर चलते हुए संतों द्वारा दिखाए रास्ते पर चलते हुए हमें अपने जीवन को संकल्प पूरे करने हैं और राष्ट निर्मान में भी अपना सयोग करते चलना है बगवान बस्वेश्वर जिस करुणा भाव के साथ दूसरों की सेवा के लिए कहते थे हमें उस करुणा भाव के साथ आगे बढ़ना है हमें देश के संकल्पों के साथ खुद को जोडना है जैसे पिछले पांच बर्षों में भारत में स्वच्चता के प्रती जागुरता करने में संतों की मठों की गुरुकुलों की एक व्यापक भूमी का रही जिस प्रकार काशिय और देश के युवाओं ने स्वच्छ भारत भियान को देश के कौने कौने में पहुँचाया है वैसे ही और संकल्पों को भी हमें आगे बढ़ाना है ऐसा ही एक बड़ा संकल्प है भारत में बने सामान को हमारे भुनकरों हमारे हस्त सिल्पियों के बनाए सामान को सम्मान देना